पूछे राजिस्तान के किसान है लेकिन इनों ने आप पे सवालया निशान लगाया है ये बोलते हैं एके मिश्रा जी का देश और किसान और खेती में क्या योगदान है हम शुरो तर जानना चाहते हैं हाँ पूछिए राजिस्तान के किसान है लेकिन इनों ने आप पे सवालिया निशान लगाया है ये बोलते हैं एक मिश्रा जी का देश और किसान और खेती में क्या योगदान है हम शुरू तर जानना चाहते हैं सबस्ब अले तो मैं उनको नमश्कार कर लूँ अच्छा हुआ देखे है क्या हो सकता है आप लोग मुझे बहुत सारे टीवी चैनल पर देखते हों तो बहुत ज्यादा ग्लैमराइज मुझे समझने की कोशिस न करें मैं उसमें नहीं जाता हूँ मैं अपना परिश्य दे दे सडके नहीं थी पकडंडियां हुआ करती थी और चलने के लिए बमुश्किल साइकिल होती थी अधरवाइस गोड़े तांगे यह सब चीजे होती थी रही बात किसानों के मामले में हमारा योगदान क्या है तो जब से हमने पैरों पे पैरों पे खड़े हुए हमारे दादा किसान के जितने काम होते हैं खेत जोतने से लेके बोने तक गन्ना ये सारी चीजे धान के टाइम पे बेहन हम लोग सर पे उठा करके खेत में ले जाके छीटते थे फेकते थे तालाब में हम लोग गायों को बैल को नहलाते थे पशुपालन भी करते थे और किसानी करते थे ह हमारा schedule यह होता था कि सुबा उठ करके सबसे पहले हम लोग जो गोबर होता था पशुशाला में लगभग 15-20 जानवर होते थे उनके गोबर को उठा के एक निस्चिक जगह पे फेकते थे हम लोग उस गोबर से कंडे बनते थे और या फिर वो बाद में गोबर गैस आई तो कोबर गैस में हम लोग ढोल के डालते थे उसके बाद हमारा schedule शुरू होता था कि थोड़ा बहुत खाना खाके अगर हमें रसियां बनानी होती थी तो हमारे दादा जी सुबा उठा के वो एक पौधा होता है खेती में ही होता है सना है उसको सडा करके उससे हम लोग रसियां मगरा का काम होता था सारी चीजे होती थी गन्ना गन्ने से गुड़ बनाना गन्ने की बुवाई से लेके गन्ने से गुड़ बनाने तक की सारी प्रक्रिया को मैं जानता हूं और केवल एक दिन एक दिन का नहीं है ये schedule कि हम गये hero heroine की तरह photo shoot करके चले आए देखो जी मैं स्केट में खड़ा हूं ये हमारे routine का schedule होता था और ये time उस वक्त अगर आप किसान है तो आप जानते होंगे कि बाग में या खेलते हुए हम चपल उपल कोई नहीं पांता था मैं किवल एक half plant हम लोग पांते थे अगर चोट लग जाती थी तो उस पे दवा नहीं लगाते वो चोट नेचरली वो अंगोठे के नीचे फट जाता था पत्कर लगने से वो चोट नेचरली फिट होता था हम लोग उस पर मिट्टी ही डाल लेते थे तो जो एक भारती किसान होता है वो हमने किया हुआ है और मुझे फक्र है कि आजे की जनरेशन को ये सब चीजे नहीं दिख रही है लेकिन वो जो ट्रेडिशनल खेती और किसानी होती है बैनों के साथ जो खेती और किसानी होती है वो सारी चीजे हमने की है तो ये मेरा योगदान रहा है आज लाइफ स्टाइल बदल गई है लेकिन मैं आत्मा से किसान हूँ तो मैं इतना योगदान जरूर कर तो डिफिनिटली जो बाते हम लोगों ने की हैं वो आपके खुशाली के लिए की है मैं यहां आपने मगें जी मुझे उमीद है कि आपको मिश्रा जी का जवाब मिल गया होगा हाला कि यह जवाब आपने उन से नहीं